Hello friends, welcome back to my YouTube channel Diya Aur Bati Hum में आप आगे देखेंगे संध्या ये सब देख के हैरान हो रही है। उधर एक स्वामी जी कह रहे हैं ज़मीन से शिव जी की मूर्ति निकली है। आप देखेंगे कि एमली और सब साथी लोग उसके देख रहे हैं और हाथ जोड़कर खड़े हैं। इधर स्वामी जी सबको बता रहे हैं ये भगवान का स्थान है, यहाँ पे भगवान का मंदिर बनेगा। इधर संध्या को ये सब बातें समझ में नहीं आ रही, वो समझ रही है कि स्वामी जी सब झूठ बोल रहे हैं। फिर आप आगे देखेंगे कि संध्या कुछ नहीं बोल रही है, बस देख रही है। इधर आप देखेंगे कि चतुरी सब्जी लेने आई है और वो पूछते हैं ये भीड़ कैसी। सब्जी वाला बताता है कि वहाँ पे शिव जी की मूर्ति निकली है, सब टीवी पे देख रहे हैं, आप भी देख लो। तो वो देखने आती है, फिर वो कहती है कि अरे वाह ये तो शिव जी निकले हैं और वो बहुत खुश होती है। फिर इधर देखती है कि ये तो स्कूल जाना हुआ लग रहा है। फिर इतने में वो देखती है कि अरे ये तो संध्या भाभी सा और सूरज भाई सा है। फिर वो देखती है कि अरे ये तो वही है। फिर वहाँ से हटती है, वो कहती है अच्छा हुआ अच्छा हुआ घर पे टीवी नहीं है। फिर इतने में आप देखेंगे कि भाबू और बाबा सा सब लोग आ रहे हैं टीवी के देखने के लिए। चतुरी उन्हें रोकती है कि वो टीवी ना देखें, उसको डर है कहीं वो संध्या भाभी सा को ना देख लें। इतने में आप देखेंगे कि भाबू नहीं मान रही हैं और वो टीवी देखने के लिए कह रही हैं। इधर छवि भी आई है और मोहित भी है। भाबो जिद करती है टीवी देखने के लिए और भाबो आगे बढ़ जाती हैं छवि के साथ। फिर आप देखेंगे कि जैसे ही भाबो टीवी देखने के लिए आगे बढ़ती हैं, तुरंत टीवी बंद हो जाता है। भाबो कहती हैं जाने कौन से पाप किए होंगे कि हम शिव जी के दर्शन नहीं कर पाए। इधर सूरज और संध्या रिक्शे में जा रहे हैं दोनों और वो आप आपस में बात कर रहे हैं स्वामी जी के बारे में। फिर आप इधर देखेंगे कि भाबो और छवि दोनों लोग आंगन धो रहे हैं और चतुरी भी है। फिर आप देखेंगे बाबा साहब आ रहे हैं, एकदम से फिसलते हुए बचेंगे तो भाबो चिल्लाती हैं। फिर बाबा साहब कहते हैं मूंगफली लाए हैं, तो मीना खुश हो जाती है, अरे मूंगफली, और मीना का मन चलने लगता है। तो बाबा साहब कहते हैं कि अरे उसके बच्चा होने वाला है, तो भाबो कुछ नहीं बोलती हैं और वो मीना को मूंगफली दे देते हैं। इतने में आप देखेंगे भाबो बहुत गुस्सा हो रही हैं और विक्रम आता है तो मीना एकदम।